नमस्कार, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। दो दिन से आपको कहानी नहीं सुनाई तो आज एक मज़ेदार कहानी सुनाती हूँ। एक स्कूल में टीचर ने बच्चों से कहा कि सब बच्चे कल पेंटिंग बनाएँगे और पेंटिंग का एक कंपटीशन होगा, जिसकी पेंटिंग सबसे अच्छी होगी उसे प्रिंसिपल से मिलने का और उसके रूम में जाकर उनके साथ बैठकर सैंडविच खाने का मौका मिलेगा। अब वैसे तो प्रिंसिपल के पास जाना कौन चाहता है और कौन मिलना चाहता है, कौन बच्चों प्रिंसिपल के पास आना चाहता है, लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चों में एक्साइटमेंट थी। होते हैं ना बच्चे भी दो तरह के स्कूल में होते हैं, भोंदू और एक बहुत ही ओवर एक्साइटेड जो नंबर वन हर चीज़ में रहना चाहते हैं। पर ज़िंदगी की रेस में अक्सर उल्टा होता है, जो नंबर वन पे स्कूल में रहते हैं ना वो कभी भी आ, अपनी लाइफ के अंदर नंबर वन पे नहीं रह पाते, और जो है जो स्कूल में सबसे पीछे रहते हैं वो लाइफ के अंदर नंबर वन ज़रूर बन जाते हैं। मतलब ये नहीं है कि बच्चों की परीक्षा के नंबर ज़्यादा अच्छे आए तभी बच्चे कुछ होते हैं। सभी लोगों ने बहुत अच्छी अच्छी पेंटिंग बनाई। पेंटिंग की थीम क्या थी? पेंटिंग की थीम थी कि ये क्लास ट्वेल्थ की बात है, क्योंकि ट्वेल्थ के बच्चों का एग्ज़ाम हो रहा था, छोटे मोटे बच्चों का एग्ज़ाम नहीं था। अब ट्वेल्थ स्कूल के अंदर सबसे बड़ी क्लास होती है, ठीक है। अब उसके बच्चे तो पेंटिंग अच्छी ही बनाएँगे, ऐसा है नहीं कि टाइम पास पेंटिंग्स बनाएँगे। तो बहुत अच्छी परि जो है बच्चों के उसकी थीम थी कि बहुत अच्छी बच्चों ने पेंटिंग्स बनानी शुरू करी और थीम बड़ी मज़ेदार थी कि शांति, शांति, ऐसा ऐसा कुछ बनाना है जिसे देखकर प्रिंसिपल के मन को सुकून मिले, शांति हो। तो किसी बच्चे ने पूरा जंगल बना दिया, सुनसान जंगल, खाली जंगल, और किसी बच्चे ने नदी बना दी, बिल्कुल ठहराव वाली नदी, किसी बच्चे ने बिल्कुल उगता हुआ सूरज और एकदम शांत वातावरण बना दिया, किसी बच्चे ने रात के पूर्णमासी के चंद्रमा बना दिए, किसी बच्चे ने चंद्रमा सूरज सब गायब कर दिए और सिर्फ आसमान में टिम टिम करते हुए तारे बता दिए और उसे एक आदमी ऊपर खड़ा हुआ देख रहा है। लेकिन एक लड़की ने ऐसी पेंटिंग बनाई जिसके अंदर बहुत बिजली जोर से कड़क रही थी, आंधी आ रही थी, तूफान आ रहा था। एक घर था, उस घर के अंदर एक बूढ़ी अम्मा बाहर खड़े होकर मुस्कुराकर इस मौसम को देख रही थी। अब पेंटिंग का नतीजा घोषित किया गया और उसके अंदर सबने सोचा कौन सी पेंटिंग आएगी। जिसने सूरज बनाया उसे लगा मेरी पेंटिंग नंबर वन आएगी, जिसने जंगल बनाया उसे लगा मेरी नंबर वन पेंटिंग आएगी। टीचर्स भी स्टाफ रूम में आपस में बातें करने लगे। तो एक टीचर ने कहा नहीं, जिसने तारे बनाए हैं ना उसके तारे ना बड़े अच्छे नदी में दिखाई दे रहे हैं, बड़ा मन को देखे ना बड़ी शांति हो रही है उस बच्चे की पेंटिंग को, तो प्रिंसिपल उसे ही पसंद करेगी। लेकिन जब पेंटिंग का इनाम जिताया गया तो वो पेंटिंग फर्स्ट आई जिसमें आंधी, तूफान, बिजली कड़क रही थी, ऐसा वाला माहौल था। अब सारी टीचर्स ने बोला शायद प्रिंसिपल से कोई गलती हो गई है, शायद प्रिंसिपल का ये बच्चा कोई अपने घर वाला तो नहीं है, कोई पार्टनर यहाँ पर कोई किसी तरह का बच्चों के साथ भेदभाव तो नहीं किया जा रहा, या प्रिंसिपल समझ नहीं पा रही, या प्रिंसिपल ने थीम गलत दे दी है, या प्रिंसिपल को समझ में आंधी तूफान को देखकर किसको शांति मिलती है। सब आपस में खुसुर पुसुर खुसुर पुसुर करने लगे और जिन बच्चों ने पेंटिंग अच्छी बनाई थी शांति वाली, उनका मन उदास हो गया। इतने में प्रिंसिपल खड़ी हुई और माइक पर जाकर बोली आ, तो आप आइए और अपना स्टेज पर आकर प्राइज़ लेके जाइए, उस लड़की से बोला। और उसे बहुत इनाम दिया तो कुछ बच्चे रोने लगे। तो प्रिंसिपल माइक के पास वापस आई, कह रही कि तुम्हें क्या लगता है कि एक शांत जंगल को देख के शांति लगती है? इस बच्ची ने जो पेंटिंग बनाई उसमें आंधी है, तूफ़ान है, माहौल ख़राब है, घबराहट बेचैनी है, बिजली कड़क रही है। लेकिन इस घर के अंदर एक बुढ़िया जो खड़ी होके बाहर देख रही है मंद मुस्कान से, वो बड़ी शांत है। उसको कोई डर नहीं लग रहा, उसको कोई घबराहट नहीं, उसको कोई बेचैनी नहीं। हम क्या करते हैं, हम तन की खूबसूरती में लग जाते हैं, मन को शांत अंदर से नहीं करते और सोचते हैं घर के अंदर अगरबत्ती लगाकर हमारा जीवन बदल जाएगा। गायत्री मंत्र चलाने से या हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारे घर का माहौल अच्छा हो जाएगा। अच्छी बात है, घर का माहौल अच्छा होना चाहिए, घर साफ़ सुथरा होना चाहिए, लेकिन अपने मन के भीतर पहले शांति भरो, फिर चाहे बाहर कितना भी तूफ़ान क्यों ना हो, आपका वो तूफ़ान कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। कहानी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखिएगा और ये कहानी उन बच्चों के लिए। तो मन से अपने आप को शांत कर कर एग्ज़ाम दो, भीतर से शांति रखो, बाहर किसके रिंकू के बच्चे ने इतना पढ़ लिया, टिंकू के बच्चे का कोर्स इतना हो गया, श्यामा का बच्चा उस इंस्टीट्यूट में जा रहा है, रामा का बच्चा उस इंस्टीट्यूट में जा रहा है, कुछ नहीं होने वाला। मन को शांत रखो। जय माता दी।